जहिन राम राम 15 जून को धान लगवाय था भूसड धान है भूसड और चलते हैं देखते हैं खेत में कैसा है यहाँ पर था 3000 पौधे का प्लांटेशन फिल्ड जहाँ पर लेडी गड़े करा कर देख सकते हैं इस तरीके से खेत को तैयर किया हूँ साइड में है भूसड धान जो सामने दिख रहा है उसको चलते हैं देखते हैं कैसा है 15 जून को लगाई हुई थी और साइड में देख सकते हैं अभी लोग लगा रहे हैं इसमें मौसम है बारिस का और चलते हैं अंदर देखते हैं खेत की पास चलते हैं धान कैसा है अभी जो नाली है देख सकते हैं इसमें चलते हैं अंदर तार्व को पार करते हुए देख सकते हैं इस खेट में तो पेला लगेगा इसी जुलाई मंत में 20 जुलाई के बाद ही और इसी मिट्टी के ठेर के उपर लगेगा जहां मिट्टी के ठेर बनाया गया गड्डे भी से आप लोगों ने देखा ही था कई वीडियोज में, धान, ये देखिए धान, तूरा, ऐसा है धान, अभी, देखिए इसको, इसमें कल्ले आ चुके हैं, लगभग दो से, दो पौधे लगे थे, दो, दो तीन पौधे लगे थे, दो, दो चार, दो छे, पिर दो आठ, दो दस, इसको छोड़ कर, बारा, चाओदा, चौधा, चौधा, पौधे के, इसमें कल्ले आ रहे हैं, और अभी, खेत इस तरीके से, ओबराल, और साइड में लोग, रुपाई भी कर रहे हैं, पूरा खेत तो, अभी खेत इस तरीके से, देखते हैं, बाद में एक ऐसी ट्रांसफार्म होता है, इसको पंदर जुलाई के पास, आसपास में, पंदर जुलाई, इससे सोला जुलाई के बीज में, इसका रुपाई की गया किया गया था, यह देखिए पूरा, और वारिस काफी ज्यादा है, खेत की मिट्टी, आप देख पा रहे होंगे, जब मचल रहा हो खेत में, तो दब ज्यादा दब नहीं रही है, अब इसमें लगभग यही करना पड़ेगा, पौधे लगाने के बाद, एक 15-20 दिन में पूरा, देख सकते हैं, अभी मौसम में धूप का ही है, तो हमने सोचा आप लोग को दिखा दिए एक खेत किस कंडिशन पर है, उस खेत में रस्ती की बधाई, उसकी देख रेख, पत्ते की कट्डिंग, सब कुछ हो रहा है, तो अभी आप लोग यही करिएगा, अगर संखे सूखे पत्तों की संखे जादा हो गई है, उनको कट्डिंग करते रहना, कट्डिंग मतलब करा कर उनको खेत के अंदर रखते हो तो अंदर रखना, बाहर रखते हो तो बाहर निकाल देना, इन खेत में बीटल लग रहा हो, उनको बीटल का स्प्रे कर देना, कोई सा, तमाम लोग कई तरीके से फार्मले बता रहे हैं लेकिन आप लोग अपने हिसाब से काम करना मेंनत करना और पूरा खेट इस तरीके से इधर बना हुआ है यह देखिए तो मिलते हैं कि इस वीडियो में अब भी नेक्ट टापिक के साथ जगा पर जहिन